दोस्तों फिल्म जीरो के ओफिशल ट्रेलर को रिलीज हुए एक घंटा पूरा हो चुका है और हम इसकी पुरी रिपूर्ट ले आये हैं कि एक घंटे के बाद ठक्स ओफ इंदुस्तान वर्सेस रोबुट 2.0 टीजर वर्सेस जीरो ट्रेलर कौन कितना आगे रहा कौन पीछे आये डालते हैं सबसे पहले तीनों ही फिल्मों के आकड़े के उपर नजर अलागी 2.0 का ट्रेलर कल आएगा इसलिए हमने कंपरिजन के तौर पर 2.0 का टीजर लिया है जबकि जीरो और ठक्स का ट्रेलर जीरो की एक घंटे के बाद में दोस्तों काफी अच्छे व्यूज देखने के मिले और ये व्यूज है 4,57,000 लेकिन नजर डाले लाइक्स पर दोस्तों लाइक्स के मामले में जीरो ने काफी तेजी पकड़ी है 1,61,000 लाइक्स एक घंटे में और व्यूज भी लगबग 4,60 जीरो शारू खान की एक फिल्प तगड़ी सावीत रही अब बात करते हैं अपन ठकस ऑफ हिंदुस्तान के बारे में ठकस ऑफ हिंदुस्तान आमिर खान अमिता बच्चन काटरिना कैफ और फतिमा सनाशेग इस्टारा फिलम है दोस्तो ठक्स ओफ इंदोस्तान के लाइक्स और व्यूज भी काफी शानदार रहे थे एक घंटे के बाद में आमेर खान अमिता पक्चन ने व्यूज के मामले में यहाँ पर जीरो को पचार दिया जहां दोस्तो एक घंटे के अंतराल में 4,80,000 व्यूज बटॉर लिये थे ठक्स ओफ इंदोस्तान में लेकिन अगर लाइक पर अज़र डाले तो ये जीरो के आदे भी लाइक नहीं है मातर 75,000 लाइक ठक्स ओफ इंदोस्तान एक घंटे के अंदर पटा रहे थे अब आज़ कर लेते हैं रोबोट 2.0 के टीजर के बारे में दोस्तो रोबोट के टीजर ने कई बड़े बड़े रिकॉर्ड बनाय थे इसका फाइदा इसलिए मिला था कि इसे तीन लेंग्विज में तीन भाग में रिलीज किया गया था और दोस्तों इसके तीनों भागों को अगर काउंट करके जोड़ा जाये तो इसने एक घंटे के अंदर महती ज़्यादा यानि कि 6 लाक से ज़्यादा व्यूस हसिल किये थे और 2 लाक से ज़्यादा लाइक्स हसिल किये थे यानि कि रोबोट 2.0 के टीजर ने ही आमिर खान और शारु खान के फिल्मों के ट्रेलर को पचार दिया और ठक्स अफ इंदुस्तान के ट्रेलर को व्यूस के मामले में जीरो से आगे सब्वलता मिली लेकिन लाइक्स के मामले में यहाँ पर जीरो ने ठक्स को बचाड़ दिया तो दोस्तों ये थी एक घंटे के पूल रिपोर्ट आपको ये अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें देखो देखो और भी खबर चानने के लिए